नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका तपस्वी IAS एकेडमी के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक्स वीडियो कोर्स के अंदर। मैं Kardam Raval आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा Insolvency and Bankruptcy Code 2016 के बारे में। ये क्यों आया, इसके पीछे क्या रहस्य था, किस यहाँ पर क्या नीड थी इंडिया के अंदर Insolvency and Bankruptcy Code को लाने की, कौन से कंट्री से हमने सीखा कि भाई इंडिया के अंदर Insolvency and Bankruptcy Code होना चाहिए। तो इन सारे मुद्दों के ऊपर आज जो है हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो ये वीडियो आपकी तरफ प्रस्तुत किया जा रहा है UPSC IAS exams के द्वारा। तो UPSC IAS exams हमारा यूट्यूब चैनल भी है, तो इसके रिगार्डिंग आप यूट्यूब के ऊपर भी सर्च कर सकते हैं UPSC IAS exams dot com, जहां पर आपको the Hindu editorial, the Indian Express editorial, फिर जनरल स्टडीज के वेरियस डायनामिक टॉपिक्स के वीडियो लेक्चर्स और डेली करंट अफेयर वहां पर भी मिल जाया करेंगे। तो यूट्यूब से भी आप जो है वो सारी चीज़ें एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, डिटेल से एनालिसिस और डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Insolvency and Bankruptcy Code, why do we need it now. तो इंडिया के अंदर जो है सिंगल बैंक्रप्सी कोड जो है अब तक नहीं था, तो इसलिए हमने सोचा कि भाई आईबीसी जैसी चीज को लाना चाहिए। तो इंडिया के अंदर भाई पुराने दिनों के अंदर जब ब्रिटिशर्स यहाँ पे इंडिया जो है ब्रिटिश की कॉलोनी हुआ करती थी, तब से लेके जो रूल्स और रेगुलेशंस जो है हम उसी चीज़ को फॉलो कर लिया करते थे। तो मेनली जो डेटर्स और क्रेडिटर्स के बीच में जो इश्यू होते हैं उसको सॉल्व करने के लिए भाई हमारे पास बहुत ही पुराने लॉज थे। तो इसी लॉ और जो लूप होल्स है उसका फ़ायदा उठाते हुए किंगफिशर केस हुआ इंडिया के अंदर। उसके बाद तो फाइनली हमने डिसाइड कर ही लिया कि हमें आईबीसी जो है वो चाहिए। 2016 के अंदर हमने फाइनली बना लिया Insolvency and Bankruptcy Code. Even इसको बनाने के बाद भी जो है इंडिया के अंदर काफ़ी ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं, जैसे कि नीरव मोदी, जो रिसेंटली इसी 2018 के अंदर हमें देखने को मिला कि भाई नीरव मोदी ने जो है वो बहुत बड़ा घोटाला किया और यहाँ से चले गए। तो यहाँ पर जो है यूनिफाइड फ्रेमवर्क के तहत एक Insolvency और Bankruptcy Code की इंडिया को ज़रूरत थी, क्योंकि इससे पहले जो ब्रिटिश का टाइम पीरियड था तब से हम जो है पुराने लॉज और एक्ट्स जो है वो चला रहे थे। तो 2016 के अंदर जब ये Insolvency and Bankruptcy Code आया तो हमें 11 अलग-अलग लॉज के अंदर अमेंडमेंट करने की ज़रूरत पड़ी। तो यहाँ पर बड़े-बड़े नाम ले लेते हैं। कंपनीज एक्ट जो 2013 में आया था उसको भी चेंज करना है। सिख इंडस्ट्रियल कंपनी जिसका स्पेशल प्रोविजन रिपील एक्ट है 2003 का, वहां पर भी हमें चेंज करने की ज़रूरत है। तो लेटेस्ट स्टेटस के अंदर यहाँ पर बात ये हो रही है कि भाई लोकसभा में जब फाइनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली ने 2000 15 के दिसंबर के अंदर ये कोड को रखा। तो यहाँ पर काफ़ी सारे रिपोर्ट्स निकल के आई कि भाई रिफॉर्म्स जो आएँगे बैंक्रप्सी लॉ के, तो उनके लिए एक कमेटी की रचना होनी काफ़ी ज़रूरी है। तो what are insolvency and bankruptcy, तो ये किस तरह से अलग अलग है। Insolvency और बैंक्रप्सी सुनने में ऐसा लगता है कि एक ही है, लेकिन यहाँ पर जो है अलग है। तो ये क्यों जनरेट होता है, इसके पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। कोई भी बिजनेस हो, वहां पर एक रूल होता है कि टू is to one, यानी कि डेप्ट इक्विटी रेशियो जो होता है वो होता है टू is to one. आपके पास जितना कोई मांग रहा है उससे आ, अगर आपकी कोई जो आपकी कैपेसिटी है उससे आप 50% ही बोरो कीजिए, इससे ज़्यादा रीपे करने की अगर आपकी कैपेसिटी 50% जितनी है उसके 50% ही आप बोरो कीजिए, उनसे ज़्यादा आप बोरो करोगे तो आपको आगे जाने वाले समय के अंदर बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। तो जो बिजनेस हाउसेस, चाहे वो इंडिविजुअल सोल प्रोपराइटर पार्टनरशिप या फिर कंपनी हो, चाहे वो प्राइवेट लिमिटेड हो या पब्लिक कंपनी हो, वेदर it is listed और अनलिस्टेड, तो यहाँ पर टू is to one का फॉर्मूला जो कोई भी फॉलो नहीं करता है उनको बैंक्रप्सी या फिर Insolvency के स्टेज के अंदर जाना पड़ता है। जब डेटर होता है वो इनकैपेबल हो जाता है अपने क्रेडिटर को पैसे पे ऑफ करने के लिए, तो वो हो जाता है इंसॉल्वेंट। तो यहाँ पर जो है बार बार डेट्स का आ जाना या फिर जो सेल हुए हो उनको स्लो डाउन हो जाना, फिर रीपेमेंट की डेडलाइंस को बार बार क्रॉस आउट करते रहना, तो ये जो सारी लीगल डिक्लेरेशन अगर Insolvency की कर दे तो उसको बोल देंगे बैंक्रप्सी। यानी कि अगर आप इंसॉल्वेंट है, इंसॉल्वेंट कब है, आपने जिनसे पैसे लिए हैं या फिर आपको जिनको पैसे देने हैं आप उनको टाइमली पेमेंट नहीं कर पा रहे हो, तो आप एक तरीके से पार्टली तो इंसॉल्वेंट हो, और उसको अगर आप लीगल तरीके से बोल दो कि भाई हम जो है नादार है, हम आपके पैसे नहीं दे सकते, तो उसको बोलेंगे बैंक्रप्सी। लेकिन यहाँ पर एक और भी डिफरेंस है कि भाई all insolvencies need not to be bankruptcies, यानी कि हर Insolvency ऐसी नहीं है कि वो बैंक्रप्सी है। यानी कि भाई Insolvency होती है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भाई उनको पैसे देने ही नहीं है और ऑफिशियल तरीके से आगे लीगल तरीके से आके बोल दे कि हम जो है आपके पैसे नहीं दे रहे। लेकिन sequential stage of insolvency leads to bankruptcy, यानी कि बार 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 Insolvency का सिचुएशन आ जाना, इसका मतलब है कि आप जो है बैंक्रप्सी की ओर आगे बढ़ रहे हैं। और जब बैंक्रप्सी होती है ऑफिशियल तरीके से लीगल तरीके से आप बोलते हो कि हम जो है आपका पैसा नहीं चुका सकते, तो उस सिचुएशन अंदर अंतर्गत क्या होता है कि भाई लिक्विडेशन करना पड़ता है आपको अपने बिजनेस का और असेट्स का, सारी चीजें बेच बाच के आपको जो है जो आपने पैसे लिए हैं और जो आपका उधार बोल रहा है उसको चुकाने के लिए आपको सारे एफर्ट्स करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर मेन कोर्स के ऊपर आते हैं कि इंडिया के अंदर Insolvency and Bankruptcy Code क्यों रिक्वायर्ड था? तो यहाँ पर रिक्वायर्ड है क्योंकि तेरह अलग अलग लॉज जो है वो Insolvency और बैंक्रप्सी को कनेक्ट करते हैं, तो उन सारी चीज़ों के अंदर हमें चेंज करना है। जब 1909 के अंदर प्रेसिडेंसी टाउन Insolvency एक्ट था, वो तब का अब तक चल रहा था। प्रोविंशियल Insolvency एक्ट 1920 का तब तब का अब तक चल रहा था। और जो हमने नए नए भी जो एक्ट बनाए थे आफ्टर इंडिपेंडेंस, जैसे कि कंपनीज एक्ट जो छप्पन का था वो 2013 में नया बनाया, वहां पर भी चेंज करना था। उसके बाद था recovery of debt due to bank and financial institution act 1933। तो ये जो हमने देखा था कि सेबी का भी एस्टेब्लिशमेंट हुआ क्योंकि जो हर्षद मेहता वाला जो इंसिडेंस हुआ था उसके रिगार्डिंग 1938, 1993 के अंदर हमने एक्ट बनाया था, उसके अंदर भी चेंज लाने की ज़रूरत थी। फिर हमने बनाया था Sikh industrial company special provision repeal act 2003, तो वहां पर भी ऐसे अलग अलग 11 लॉ हमें चेंज करने थे। इवन जो कंपनी है पहले डिफॉल्टर हो जाती थी तो चार अलग अलग तरीके होते थे कंपनी के लिए लीगल रास्ते, तो उसके अंदर जो डेटर और क्रेडिटर है उन दोनों के बीच में काफी सारी मुसीबतें होती थी कि एक जो है वो ये रास्ता अपनाता था, दूसरा बी, फिर तीसरा सी और चौथा डी। तो यहाँ पर नेगोशिएशन और मल्टीपल पेनल्टीज अलग अलग जगह पर आती थी और एक दूसरे की प्रोविजन जो एक दूसरे के सामने काउंटर पार्ट हो जाती थी, तो डेटर जो है वो कहीं ना कहीं से बच निकलता था। लेकिन आज जो है Insolvency Bankruptcy Code आने से बहुत सारे फायदे आ गए। तो चार रास्ते कौन कौन से थे पहले वो देख लेते थे। एक था हाई कोर्ट, दूसरा था company law tribunal, company law board, तीसरा था the board of industrial and financial reconstruction जिसको आई बी, बी I F R के नाम से जाना जाता था, और तो चौथा था द डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल। तो यहाँ पर चार रास्ते थे और इवन चार के बाद एक पांचवा भी रास्ता था, जो था सुप्रीम कोर्ट का रास्ता। तो ये ज्यादातर यूज नहीं होता था, इसलिए यहाँ पर हमने इंक्लूड नहीं किया है। तो यहाँ पर जो टाइम है वो सबसे ज्यादा लगता था और यहाँ पर जो है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आते आते बहुत ही टाइम निकल जाता था। और हमारे पास ये रास्ते अपनाने के लिए एक तरह से उस टाइम पीरियड में कंपल्शन भी था क्योंकि कोई यूनिफाइड कोड नहीं था। जिनको सही तरीके से सही मायनों के अंदर इन रास्तों के ऊपर चलना है उनके लिए भी ऐसी मुश्किलों का सामना करना पड़ता था क्योंकि कोई उनके पास लीगल रास्ता नहीं था। तो current insolvency proceeding take months if not years, average time is four year. This delay can acutely devalue the asset involved, thus making the insolvency negotiation redundant. तो पहले जो है ये बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और टाइम अगर कंज्यूम होता रहेगा तो भाई असेट को बेच के अगर आपको पैसे रिकवर करने पड़ते हैं तो ये जो टाइम पीरियड के दौरान ये असेट जो है अनयूटिलाइज फॉर्मेट के अंदर रहते हैं तो भाई असेट की जो वैल्यू होती है वो डिटोरिएट होती है। पहला तो ये पॉइंट है। दूसरा कंटिन्यूएशन में देखते हैं कि भाई यहाँ पे अलग अलग रास्ते जो है उसके रिगार्डिंग जो है लिक्विडेटर है वो सबसे ज्यादा फायदे में रहता था। करप्शन, क्रॉनिक करप्शन, नेपोटिज्म और रेड टेपिज्म का सामना करना पड़ता था और यहाँ पर जो है बहुत सारी मुसीबतें इसके साथ और भी जुड़ी हुई थी। भाई चाइना जो है वो दो साल के अंतर्गत ये सारी चीजें कंप्लीट कर देता है, ऐसा बोलता है वर्ल्ड बैंक। इवन जो यूएस है उसके अंदर भी लिक्विडेशन की प्रोसेस जो है काफी क्विक है और हमने यूएस से ही सीखा कि भाई जो है बिजनेस के अंदर जैसे फ्री एंट्री होती है तो फ्री एग्जिट के लिए भाई इकोनॉमी को पकड़ के रखना है, इकोनॉमी को बचा के रखना है तो फ्री एग्जिट भी जो है जल्दी होनी चाहिए, टाइम कंज्यूमिंग नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर जो है एसबीआई जो है, जो एक पब्लिक सेक्टर बैंक है, उनका ये कहना है कि भाई जो ये Insolvency और बैंक्रप्सी वाली बातें होती है, इनसे सबसे ज्यादा खतरा होता है हम लोगों को, यानी कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स को। तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो है इंडिया के अंदर 65% बैंक्स जो है पब्लिक सेक्टर बैंक्स है और उनमें से 85% जो है वो उन्हीं को ऐसे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जो Insolvency एंड बैंक्रप्सी की सिचुएशन अराइज होती है तब नॉन परफॉर्मिंग असेट वाली चीज सामने आती है। और यहाँ पर जो है currently only 25% of asset value is recovered by creditors even after liquidation process. तो वही लिक्विडेशन प्रोसेस में भी अगर जाते हैं तो एनपीए का मसला बहुत ही बड़ा हो जाता है। तो करंट Insolvency मैकेनिज्म और law which obviously didn't work well, क्योंकि यहाँ पर तीन चीजें बताई गई है, securitization and enforcement of enforcement of security, दूसरा है सीडीआर जिसका फुल फॉर्म है कॉर्पोरेट डेप्ट रिस्ट्रक्चरिंग, और तीसरा है sick industrial companies act C S I C A. तो यहाँ पर जो Insolvency प्रोसीडिंग्स है वो कंपनीज और इंडिविजुअल दोनों के लिए अलग-अलग है। तो भाई जो कंपनीज है उनके regarding the code will apply to all sort of business entities including corporate companies, partnership, limited liability partnership, individual etcetera. Broadly the insolvency proceeding और जिसका शॉर्ट फॉर्म है Insolvency रिजोल्यूशन प्रोसेस, जिसको बोलेंगे IRP, can be classified into two streams. तो भाई एक रखा है कंपनीज और लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के लिए। जो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप है ये एक नई तरीके की बिजनेस strategy है जो 2008 के अंदर आई थी। जैसे कंपनीज एक्ट के अंदर कंपनी बन सकती है तो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट 2008 के अंतर्गत लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट बन सकता है। तो डेटर क्रेडिटर को यहाँ पर इन प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए 180 दिन दिए जाते हैं और उसके अंदर 90 दिन और ऐड किए जा सकते हैं अगर 75% जो क्रेडिटर्स है वो अग्री करते हैं तो। और उन 75% एग्री किए हुए जो, अ, यहाँ पर क्रेडिटर्स है वो डिसाइड करेंगे कि क्या करना है और रिजोल्यूशन जो होगा, ड्राफ्ट रिजोल्यूशन, वो डिसाइड किया जाएगा कि भाई आगे आने वाले जो टाइम पीरियड है उस टाइम पीरियड के अंदर क्या उस टाइम को और एक्सटेंड करना है कि नहीं करना है और लिक्विडेशन कर देना है कि नहीं करना है, यानी कि जो सारे असेट्स हैं उनको बेच देने हैं कि नहीं बेच देने हैं, और क्या कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल जो है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के पास जाना है कि नहीं जाना है। तो यहाँ पर सारी चीजें जो है क्रेडिटर्स के हाथ में आ जाती है और जो टाइम फ्रेम है वो 180 दिन और 75% अगर क्रेडिटर्स बोलते हैं कि भाई और टाइम चाहिए और टाइम देना है तो और 90 दिन यहाँ पर जो है एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर जो आईआरपी की जो प्रोसेस है वो अल्टीमेटली जो है 180 और अगर टाइम एक्सटेंड भी करता है तो 270 दिनों के टाइम फ्रेम के अंदर कंप्लीट हो सकती है। और वेरेज आप इंडिविजुअल और पार्टनरशिप की बात करो तो यहाँ पर जो है सेम प्रोसेस है, लेकिन यहाँ पर एक है कि लिमिट सेट की गई है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि आईआरपी स्टार्ट करना है तो एक रिजोल्यूशन, Insolvency रिजोल्यूशन प्रोसेस अगर स्टार्ट करनी है तो यहाँ पर है कि आपको जो है डेटर जो है वो एक तरह से माफी भी मांग सकता है कि आप जो है स्पेसिफाई अमाउंट जो है आप डेट की वो माफ कर दीजिए और सेंट्रल गवर्नमेंट की यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। और यहाँ पर जो टाइम फ्रेम है वो है छः महीने का, यानी कि वहाँ पर जो डेज दिए गए हैं वो यहाँ पर मंथ के हिसाब से दिया गया है। और जो ये पूरी सारी प्रोसेस है डेटर क्रेडिटर वाली, ये इसको सुपरवाइज करेंगे Insolvency प्रोफेशनल। तो ये यहाँ पर नई चीज आई है, Insolvency प्रोफेशनल होंगे वो सारी चीजों को नोटिस करेंगे और जो नेगोशिएशन हो सकते हैं रीपेमेंट के रिगार्डिंग, उनके रिगार्डिंग सारी एक्टिविटीज जो है ये मैनेज भी करेंगे। अगर मेजोरिटी ऑफ क्रेडिटर्स जो डिसाइड करते हैं उसी लिहाज से एजुडिकेटर जो है वो वर्क करेंगे, क्योंकि क्रेडिटर्स का ही इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना इसका मेन उद्देश्य है। और यहाँ पर ये लोग जो है जा सकते हैं, जैसे वहां पर जाते हैं नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के पास, तो यहाँ पर इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म्स जो है पार्टनरशिप एक्ट 1882 के तहत जो भी रजिस्टर्ड है या फिर अनरजिस्टर्ड है तो वो लोग जा सकते हैं डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल के पास और यहाँ पर जो है बैंक्रप्सी का रेजोल्यूशन फाइल कर सकते हैं। तो different parties associated with insolvencies, तो यहाँ पर Insolvency प्रोफेशनल एंड एजेंसी जो पहले यहाँ पर नहीं हुआ करती थी, तो आज जो है लाइसेंस प्रोफेशनल्स जो होंगे वो Insolvency की सारी प्रोसेस, Bankruptcy की सारी प्रोसेस के दौरान मदद करेंगे और प्रोफेशनल तरीके से एक लॉ के एक्सपर्ट के तरीके से यहाँ पर सर्व करेंगे और अपनी जो पावर है वो यूटिलाइज करके सारी ड्यूटीज जो है और अपने कर्तव्य का निर्वाह करते हुए पूरी प्रोसेस को कंप्लीट करने की पूरी ट्राई करेंगे। इसके बाद है इंफॉर्मेशन यूटिलिटी। तो यहाँ पर जो है जो कोड Insolvency एंड Bankruptcy जो कोड है ये एक मेन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने की भी हेल्प करेगा कि भाई करंट सिचुएशन क्या है, करंट इंफॉर्मेशन क्या है, क्योंकि इसके माध्यम से जो Insolvency प्रोफेशनल है वो एकदम से कंपनी के अंदर एंटर कर सकता है और पूरी ट्रांजैक्शंस जो है, पूरी एक्टिविटी जो है अपने हाथ में ले सकता है। तो जो रियल इंफॉर्मेशन है वो यहाँ तक पहुंचेगी। उसके बाद यहाँ पर है Insolvency रेगुलेटर जो होंगे Insolvency and Bankruptcy Code of India के तहत जो 10 मेंबर्स जो होंगे इसके अंदर बोर्ड के अंदर जनरेट किए हुए बोर्ड के अंदर यहाँ पर 10 मेंबर होंगे, जहाँ पर central government, Reserve Bank of India जैसी बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस के भी यहाँ पर इंडिविजुअल्स होंगे, even apex regulator, even Supreme Court से इंडिविजुअल आएंगे, इवन यहाँ पर जो है इंफॉर्मेशन यूटिलिटी जो प्रोवाइड की जाएगी उसको रजिस्टरिंग भी होगी उसकी और रेगुलेटिंग भी होगी, और Insolvency प्रोफेशनल एजेंसी भी काम करेगी, Insolvency प्रोफेशनल्स भी काम करेंगे। तो जो Insolvency Bankruptcy Board of India है IBBI, वहां पर 10 मेंबर की टीम होगी और वहां पर हर स्ट्रीम हर फील्ड से यहाँ पर लोग आएंगे। तो ये जो ढांचा बनेगा Insolvency Bankruptcy Code का वो इतना स्ट्रांग होगा कि इसके झांसे से बच के निकल जाना या फिर लूप होल का एडवांटेज लेते हुए भाग जाना ये पॉसिबल नहीं होगा। और आज जो है एनपीए का जो इश्यू मार्केट के अंदर बहुत ही हॉट है, उसको सॉल्व करने के लिए जो बैंकिंग एक्ट्स है उनको जो है आईबीसी के तहत इस तरीके से डिजाइन करना है कि कोई भी प्रोविजन जो है वो काउंटर वेल एक दूसरे के साथ ना हो। फिर आता है point Insolvency and Bankruptcy Fund. Deposit of the fund will include grant made by the central government, the amount deposited by the person, interest earned on investment made from the fund, etc. Any person who can contribute to the fund may apply for withdrawal in case of proceeding proceedings against him. तो यहाँ पर काफी सिंपल सी बात है। तो बात करते हैं बैंक्रप्सी एंड Insolvency एजुडिकेटर के बारे में। तो कौन होगा वो एजुडिकेटर जो ये सारी चीजों के लिए हेल्प करेगा? तो हमने दो चीजें देखी कि भाई कंपनी और लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के लिए है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, जो jurisdiction of companies and limited liability of limited liability partnership के रिगार्डिंग काम करेगा, वेरस डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल जो है वो काम करेगा इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म के लिए। तो यहाँ पर अपील कर सकते हैं अगर आप यहाँ से सेटिस्फाई नहीं होते तो अपने अपने यानी कि डेप्ट रिकवरी जो ट्रिब्यूनल है उसके अपील ट्रिब्यूनल में और जो नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल है उसके भी अपील ट्रिब्यूनल के अंदर। और यहाँ पर भी अगर आप सेटिस्फाई नहीं होते हो तो आप जा सकते हो फिफ्थ पॉइंट यानी कि सुप्रीम कोर्ट के पास में। तो क्रेडिट कमेटी की यहाँ पर बात कर लेते हैं। It is to be composed of financial creditors. The primary aim of the committee is to ensure payment to operating creditors on a pre-scheduled priority orders. यहाँ पर शेड्यूल बनाया जाएगा, प्रायोरिटी दी जाएगी कि किन किन क्रेडिटर्स को किन किन तरीकों से पेमेंट करनी है और किन को किस रेशियो के अंदर पेमेंट करनी है, क्योंकि ऑब्वियसली जो कोई भी Insolvency के बाद बैंक्रप्सी के अंदर आता है तो वो 100% रीपे नहीं कर सकता, लेकिन किन अमाउंट को किसके यहाँ पर डाइवर्सिफाई करके पे ऑफ करना है, डिविजिबल करके, तो ये डिसाइड होगा क्रेडिट कमेटी के द्वारा। फिर है ऑफेंसेस और पेनल्टी। अगर कोई भी इंसान Insolvency प्रोफेशनल की एक्टिविटी कर रहा है और यहाँ पर ये चीट करते हुए पाया जाता है, या फिर कोई क्रेडिटर चीट करता है, या फिर डेटर इस प्रोसेस के दौरान कोई चीट करता है, तो यहाँ पर जो है कंपनी।
और जो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप है उनके लिए जो पर्सन मिलता है ऐसा डिफॉल्टर एक्टिविटी करता हुआ तो उनको पाँच साल की कैद और एक करोड़ तक का जुर्माना। और जो इंडिविजुअल अगर पाया जाता है, चाहे वो इंडिविजुअल फॉर्म ऑफ बिजनेस से आता हो या फिर पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ बिजनेस से आता हो और यहाँ पर कोई इंडिविजुअल ऐसी एक्टिविटी करते हुए पाया जाता है तो उनके रिगार्डिंग जो पेनल्टी है वो पाँच लाख तक की है। और जो टाइम फ्रेम है इम्प्रिजनमेंट का वो डिफाइन नहीं किया गया है, लेकिन छह महीने से लेके तीन साल तक की कैद जो है उनको मिल सकती है। लेकिन कोर्ट जो है उसके पास स्पेशल राइट है, उसको सात साल तक की भी कैद दे सकते हैं। यानी कि मिनिमम कैद जो है वो तीन से छह महीने की भी हो सकती है या फिर सात साल तक की भी हो सकती है। तो डिपेंड करता है कि किस तरह के फ्रॉड के अंदर उनको पाया जाता है। तो एडवांटेजेस जो है वो काफी इजी है, तो रीड आउट करेंगे तब भी आपको पता चल जाएगा, ताकि जो हमने डिस्कशन की है इसका ही एक प्रकार से रिवीजन है। The bill seek to shift from revival और recovery to resolution. This will ensure maximum asset recovered from the debtor, thus helping the balance sheet of the creditor. This would go a long way in helping the NPA situation of the bank. The new bill process proposes to speed up both recovery and restructuring procedure. There is a significant a curb on the time involved in maximum 270 days. जैसे कि मैंने आपको बोला था कि 180 दिन, और अगर 75% क्रेडिटर्स कहते हैं कि भाई और 90 डेज एक्सटेंड कर दिया जाना चाहिए, तो ये 90 प्लस वो पहले वाले 180 दोनों का मिला के होता है 270 डेज, जो मैक्सिमम टाइम फ्रेम रहेगा। This will expedite the insolvency process. The time is important as the value of the asset corrodes very rapidly when the firm is precariously placed. यानी कि जो भी फर्म Insolvency के बाद बैंक्रप्सी के अंदर आती है और लिक्विडेशन में जाने वाली है तो असेट की वैल्यू जो है डे बाय डे कटेगी, तो पूरी प्रोसेस जो जितनी जल्दी खत्म होती है ये बेहतर उतना है। The bill aim at promoting investment, freeing up banks resources for other productive uses, boosting credit markets and improving ease of doing business in India, thus making a cumulative positive impact of the economy. The fixed time period and predictable procedure method will encourage creditor to join the collective insolvency resolution, जिसको IRB बोलते हैं हम, rather than initiative initiate individuals action. तो यहाँ पर जो सामने से आके भी ये प्रोसेस करना चाहते हैं उनके लिए भी यहाँ पर जो है बेनिफिट वाली बात है। तो कंटिन्यू में रीड करते हैं। By keeping the role of adjudicator to a minimum, the bill ensures that delay arising from the bottleneck in court proceeding are also reduced to the minimum. यानी कि बात जब एडजुडिकेटर तक पहुंच जाती है तो भाई कोर्ट के अंदर जो ज्यादा टाइम लगता था इतना टाइम नहीं लगेगा। इवन जो इकोनॉमिक वायबिलिटी है डेटर की उसको भी यहाँ पर थोड़ा इंपॉर्टेंस दिया जाता है ताकि जो डेटर और क्रेडिटर के बीच में जो रिलेशन है वहां पर थोड़ी बहुत नेगोशिएशन हो। तो Insolvency प्रोफेशनल जो है वो इस तरह की एक्टिविटी को सुपरवाइज करेगा। एनसीएलटी जो है वो बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है क्योंकि यहाँ पर कोई इलीगलिटी या फिर कोई भी फ्रॉड होने की संभावना नहीं है। तो यहाँ पर जो है ऑफिशियल लिक्विडेटर जो है उनके हाथ में बहुत सारे पावर्स है और Insolvency प्रोफेशनल्स जो है ये अगर ऑफिशियल लिक्विडेटर का भी काम करते हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे अपनी टास्क को। तो industry anticipates that the change will provide an easy exit option for insolvent and sick firms. तो जो नए स्टार्टअप्स होते हैं उनके यहाँ पे जैसे एंट्री इजी है उसी तरीके से यहाँ पर इस बिल के आ जाने से एग्जिट जो है वो इजी हो जाएगी कि ये टैबू बन के नहीं रहेगा कि भाई जो इन्होंने स्टार्ट किया तो ये अब चलाते जा रहे हैं और जो लोन वगैरह लेते हुए चला रहे चला रहे भाई चला रहे हो ठीक है, लॉस हो रहा है तो आप जो है Insolvency और Bankruptcy Code का भी यहाँ पर एक मार्ग है जिसको आप एक्सेप्ट करके अपने बिजनेस को अगर वो प्रॉफिटेबल नहीं है तो जो एंड अप करके जो आगे बढ़ने की जो प्रोसेस है उसको आप धर सकते हो। कंसर्न्स रिगार्डिंग the bill, तो ये जो है मेन कंसर्न ये था कि भाई यहाँ पर जो हमारे अलग-अलग एक्ट्स और जो पुराने पुराने एक्ट्स थे वो एक बहुत ही गंदी चीज थी। यहाँ पर हमने 11 अलग-अलग लॉज के अंदर अमेंडमेंट करने हैं और करेंगे भी, और उसके बाद भी जहां जहां पर अमेंडमेंट की जरूरत होगी वो करेंगे। टाइम कंज्यूमिंग था, यहाँ पर टाइम जो है वो बचता है। पहले जो है बहुत ज्यादा टाइम लगता था, 4 साल या उससे भी ज्यादा लग जाता था। चाइना के अंदर भी 2 साल के अंदर कंप्लीट हो जाता है। और अब जब हमने ये नया अमेरिका के सीख लेते हुए बनाया है तो उसके अंदर 270 दिन it's the maximum time frame कि जो ये प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इवन यहाँ पे जो है सिर्फ क्रेडिटर्स के हित के बारे में ही नहीं सोचा गया, बल्कि जो वर्कमैन है, गवर्नमेंट के टैक्सेस है, जो शेयर होल्डर्स है, तो यहाँ पर भी, अ, काफी सारे प्रोविजंस जो है उनके रिगार्डिंग भी देखे गए हैं। इवन जो एम्प्लॉयज है उसके बारे में भी यहाँ पर देखा गया है। तो ये सारी चीजें अभी हम रीड आउट जरूर से करने वाले हैं। और लास्ट पॉइंट जो है उसको सबसे पहले रीड कर लेते हैं। The credit committee is to, is to compose only of financial creditors, however operation creditor is to be paid out first, this would lead to conflict of interest. यानी कि क्रेडिट कमेटी जो होगी उसको पे ऑफ करना सबसे पहले इंपॉर्टेंट, उसके बाद फाइनेंशियल क्रेडिटर्स को पे ऑफ करना मोस्ट इंपॉर्टेंट, और बाकी जो सारी चीजें बचती है वो कॉन्फ्लिक्ट अराइज न करे इसके रिगार्डिंग इस तरीके से वर्क करेगी। कैसे? The bill also provide for priority with regarding to the distribution of proceeds following liquidation of the company, who gets the bounty first, यानी कि किसको क्या पहले मिलेगा। In order of priority the first charge will be insolvency resolution process cost and liquidation cost to be paid in full, यानी कि जो खर्चा है उसको सबसे पहले दे देना है।
Liquidation proceeds will then be used to clear debts on to secure creditors and then to pay workers due for 12 months. यानी कि जो खर्चा है उसको देना है लिक्विडेशन प्रोसेस का, उसके बाद जो भी डेट है उसको पे करना है, उसके बाद 12 महीने का वर्कर का खर्चा देना है, फिर unpaid due to the employees rather than other than workman, यानी कि वर्कमैन के अलावा के जो लोग हैं, यानी कि जो फोरमैन है उसके ऊपर से जो आ जाते करते हैं, यानी कि इमीडिएट ऑफिसर ऑफ फोरमैन, वो जो एम्प्लॉय है उनको 12, उनकी जो अनपेड ड्यू है वो देनी है। उन वर्कर्स को 12 महीने के पैसे देने के बाद जो उनके ऑफिसर्स जो है, एम्प्लॉयज जो उसके ऊपर वाले उनको देने हैं उनके अनपेड ड्यूज। फिर जो फाइनेंशियल ड्यूज जो है अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स के उन लोग को पैसे देने हैं। उसके बाद गवर्नमेंट के टैक्सेस जो है वो कितने भी सालों से अगर पेंडिंग पड़े हो लेकिन 2 साल के तो जो है वो देने ही है। अदर डेट्स पे करने हैं। Preference of share holder and equity share holder will receive last priority for payment, यानी कि शेयर होल्डर्स जो होंगे उसका सबसे बाद में टर्न आएगा। लेकिन शेयर होल्डर में आप सबको पता होना चाहिए कि जब इक्विटी शेयर होल्डर और प्रेफरेंस शेयर होल्डर के डिस्ट्रीब्यूशन की बात होती है तो पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को प्रेफरेंस दिया जाता है, उसी लिए उनको प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स बोलते हैं। उसके बाद अगर कुछ पैसा बचता है तो इक्विटी शेयर होल्डर्स ने जो फेस वैल्यू का शेयर बाय किया है उतनी अमाउंट उनको पे कर दी जाएगी। Since equity share holder could include the employees PF, यानी कि employees provident fund, pensions, pensioners fund etcetera, तो इन सारी चीजों को भी पे ऑफ करना क्रूशियल बनता है शेयर होल्डर्स के बाद में। Giving the public money the least important है raise the eyebrows of someone, यानी कि जो पब्लिक से जो पैसे आते हैं, इन्होंने जो पब्लिक के शेयर से, शेयर होल्डर से जो पैसे एक्वायर किए उनको सबसे ज्यादा लास्ट के अंदर प्रायोरिटी मिलती है। तो ये जो है शेयर होल्डर्स के लिए एक दुखद बात है। और यहाँ पर जो है इसके रिगार्डिंग इवन जो ये बिल आया था Insolvency एंड Bankruptcy Code, तो इसके लिहाज से शेयर होल्डर्स की जो आंखें थी वो आज भी लाल ही है इस प्रोविजन को लेते हुए। तो यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं। Only 2 year history is to be check for diversion to check for asserting malfeasance. There is a suggestion that early history also should be taken into account. तो यहाँ पर एक पॉइंट भी बोला जाता है कि जैसे कि हमने बात की कि गवर्नमेंट ने चाहे कितने भी टैक्सेस भरने बाकी हो लेकिन 2 साल के टैक्स अगर भर देते हैं तो चल जाता है। तो यहाँ पर भी 2 साल की हिस्ट्री चेक होती है, उससे पहले के जो लॉसेस है वो चेक नहीं होते। तो ये एक नेगेटिव बात है। There is also apprehension that the ease of exit would lead to hire and fire, especially in the private firms and startup companies. तो यहाँ पर जो इजी एंट्री और एग्जिट का मार्ग बन जाता है due to Insolvency and Bankruptcy Code, तो यहाँ पर जो है हायर एंड फायर की सिचुएशन जो है और बढ़ेगी, जैसे कि अमेरिका के अंदर है, स्टार्ट भी जल्दी होता है एंड भी जल्दी हो जाता है। जैसे कि आपने देखा कि भाई ऑर्कुट जो है स्टार्ट भी जल्दी हुआ और एंड भी जल्दी हुआ। It's was just an side example, लेकिन यहाँ पर जो हायर एंड फायर का जो ट्रेंड है वो यहाँ पर इंक्रीज होगा। Promoter, promoter will have the option to buy back the company at a certain price with certain debt restructuring. This has to be exemplated further to avoid bankruptcy tool for becoming an instrument to be exploited to the reduce debt and increase equity value. तो प्रमोटर्स जो है वो चाहे तो यहाँ पर जो है कंपनी को बचा सकते हैं, कुछ अमाउंट के अंदर पैसे भर देंगे, तो यहाँ पर अगर सॉल्यूशन निकल के आता है तो बैंक्रप्सी की जो प्रोसेस है उसको रोक सकते हैं। और यहाँ पर एक main point, the proposed bill is also quite ambiguous in certain in the creation of a new institutional architecture to deal with insolvency. तो insolvency के रिगार्डिंग डील करने के रिगार्डिंग ये जो बिल है वो आज भी थोड़ा वियर्ड है। क्यों वियर्ड है? It proposed the establishment of new regulator, the creation of a new profession of insolvency professional, and the establishment of institutional known as information utilities that are designed to provide accurate information of defaults. तो यहाँ पर काफी सारी नई डिमांड्स होगी इस एक्ट को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट करने के लिए, जैसे कि Insolvency प्रोफेशनल, तो इनको पढ़ने के लिए भी जगह चाहिए। जैसे कि this institution and practices will take time to establish and there need to be well thought out transitional arrangement in the interim. Equal essentials is significant training of insolvency professional and judges if insolvency resolution and liquidation are to be the effect and the time bound process that the draft bill envisages. तो यहाँ पर जो है मॉडिफिकेशंस लाना बुक्स के ऊपर इजी है, लेकिन रियल लाइफ के अंदर ये सारी चीजें करके आना, यानी कि प्रोफेशनल्स तैयार करना, ऐसे इंस्टीट्यूशंस जहाँ पर अपीलेट भी हो सके। तो ये जब आया था 2016 के अंदर ऐसी सारी चीजें लेके, इतने अमेंडमेंट्स की जरूरत थी 11 लॉज के अंदर, जो पुराने एक्ट और लॉज थे उनको नलीफाई करके एक नई चीज लाना, और आने वाले फ्यूचर के अंदर जो भी सिचुएशन अराइज होनी है उसको पहले से प्रिडिक्ट करके बना के रखना, उस तरीके की प्रोविजंस। तो ये थोड़ा क्रूशियली, अ, इम्पोर्टेंट भी था और टफ भी था, लेकिन आज जो सिनारियो है वो बहुत ही अच्छा है। और अभी जो मसला है वो है एनपीए का मसला। तो एनपीए को मसले को सॉल्व करने के लिए जो है आई, अ, Insolvency और Bankruptcy Code और जो बैंकिंग लॉज है वो एक तरीके से हाथ मिलाने के लिए तैयार है कि भाई हमारी जो प्रोविजन है वो एक दूसरे के साथ काउंटरवेल ना हो। और कंक्लूडिंग पार्ट के अंदर हम बोलेंगे the proposed Insolvency and Bankruptcy Bill is only a starting point for easing exit for debtors in distress.
Preserving value and providing creditor with greater certainty in outcomes, yet by providing for a linear, time-bound and collective process for insolvency resolution and liquidation, it is a step in the right direction. यानी कि अगर कोई इंडिविजुअल या फिर कोई डेटर जो है वो डिफॉल्टर हो जाता है या फिर उनके पास कोई ऐसा रास्ता ही नहीं बचता कि वो क्या करे, तो Insolvency और Bankruptcy Code जो है ये उनको एक सही मार्गदर्शन दिखाता है कि भाई आप आइए और जो है आप इंसॉल्वेंट तो फील कर ही रहे हो, सिचुएशन भी आप महसूस कर रहे हो इकोनॉमिकली, तो आप जो है बैंक्रप्सी के साइड आइए और जो लीगल तरीके से पूरी प्रोसेस है उसको कंप्लीट कराइए, ताकि जो है आप इस पूरे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कहीं ना कहीं जो है प्राप्त कर सके। तो इस पूरे वीडियो लेक्चर के दौरान पूरी डिस्कशन को ध्यान से समझने और सुनने के लिए thank you so much. Bharat माता की जय, वंदे मातरम।